मेरे पास हर रोज़ बहुत सारे क्वेरीज आते हैं, कमेंट्स आते हैं कि सर लंच में कुछ वेजिटेरियन आइटम बता दीजिए कि हम लोग वेजिटेरियन खाते हैं पर हमें समझ में नहीं आता है कि लंच में क्या खाएं जिससे कि हमारी शुगर ना बढ़े। तो आज के वीडियो में मैं आप लोग को एक और वेजिटेरियन डिश के बारे में बताने जा रहा हूं जो डायबिटीज़ के मरीज़ ले सकते हैं और लेने के बाद उनकी शुगर नहीं बढ़ेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक डायबिटीज़ कोच हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो बहुत सारे लोगों को हमेशा कंफ्यूजन रहता है कि लंच में क्या खाएं, उनको समझ में नहीं आता है। और ज़्यादातर लोग हमारे देश में चावल खाना पसंद करते हैं और आप सब जानते हैं कि अगर आप चावल खाएंगे तो आपका शुगर लेवल बढ़ेगा, क्योंकि अगर आप 100 ग्राम कुक राइस भी खाते हैं तो उसमें भी आपको 30 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। और अगर आपने थोड़ा सा ज़्यादा खा लिया, जैसे कि 200 ग्राम चावल खा लिया कुक राइस, तो आपको 50-60 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। और अगर आपने चावल खाया तो हो सकता है कि आपकी शुगर लेवल बढ़ जाए। तो आज मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ राइस का एक और ऑल्टरनेटिव जो कि आप ले सकते हैं और इसको लेने से आपकी शुगर नहीं बढ़ेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरे पास एक प्लेट है और इस प्लेट में मैंने एक और राइस लिया है जिसको बोलते हैं Shirataki Rice. ये राइस जैसा तो लगता है लेकिन ये एक्चुअली राइस नहीं है, ये कॉन्जैक फ्लोर से बनाया गया है। और इसका मैं आपको पहले दिखा देता हूँ कि क्या चीज़ है ये। तो आप देख सकते हैं ये है अर्बन प्लेटर का Shirataki Rice और ये राइस जैसा दिखता तो है पर ये राइस नहीं है, इसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत कम है। अगर मैं इसकी इंग्रेडिएंट्स की बात करूँ तो इसमें आपको कॉन्जैक फ्लोर मिलता है और वाटर मिलता है, मतलब 90-95% के आसपास इसमें वाटर होता है और बाकी जो है वो कॉन्जैक फ्लोर होता है। तो इसमें आप देखोगे बेसिकली अगर इसके न्यूट्रिशनल फैक्ट्स देखोगे तो 100 ग्राम भी अगर आप लेते हो तो इसमें आपको कार्बोहाइड्रेट मुश्किल से 7 से 8 ग्राम मिलेगा, जिसमें कि 3 से 4 ग्राम तो फाइबर ही मिल जाएगा। कैलोरीज भी इसमें बहुत ज़्यादा कम होता है। तो राइस में कैलोरीज बहुत ज़्यादा होता है, कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा होता है। तो जो लोग भी वेट लूज़ करना चाहते हैं उनके लिए ये एक राइस ऑल्टरनेटिव हो सकता है, Shirataki Rice. दूसरी बात मैं आपको ये बता दूं कि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मुझे अच्छा लगता है, मैं भी खुद थोड़ा सा वेट लूज़ करने की कोशिश कर रहा हूँ। और वेट लूज़ आप तभी कर सकते हैं जब आप कैलोरी डेफिसिट में रहेंगे। कैलोरी डेफिसिट में रहना बहुत ज़रूरी है और अगर आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है तो उसको भी ठीक करना ज़रूरी है। तो अगर आप ये प्रोडक्ट लेते हैं तो आपका इंसुलिन रेजिस्टेंस भी कम होगा, कैलोरी डेफिसिट में रहेंगे तो वजन भी कम होगा और साथ ही साथ शुगर भी नहीं बढ़ेगा। तो ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, लेकिन अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। ये 200 ग्राम का पैकेट है और इसका कीमत जो है 200 रुपया है। हालांकि ये थोड़ा सा महंगा है, तो अगर आप इसको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो प्लीज़ आप इसको ना खरीदें, मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता हूं आपको। जो लोग भी अफोर्ड कर सकते हैं, जो लोग चावल खाना चाहते हैं, ये उनके लिए है। ये प्रोडक्ट आप लोग ज़रूर ट्राई करना और नीचे कमेंट में बताना कि कैसा लगा ये प्रोडक्ट, और साथ ही साथ ये भी बताना कि आपकी शुगर लेवल बढ़ा या नहीं बढ़ा। इसको मैं थोड़ा सा खोल के भी आपको दिखा देता हूँ। अगर आप देखेंगे तो आप देखिए ये कैसे लगता है। थोड़ा बहुत ये साबूदाना जैसा लगता है, ठीक है, साबूदाना जैसा है, लेकिन ये न्यूट्रल टेस्ट है, इसका कोई टेस्ट नहीं है। तो इसको आप किसी के साथ भी मिला के खा सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने इसको आज किस तरह से बनाया है। तो इसको फ़िलहाल हम कर देते हैं साइड। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसको हमने कैसे बनाया है। इसमें हमने थोड़ा सा मसाला वगैरह डाल दिया है, साथ ही साथ इसमें मैंने सोयाबीन मिलाया है आज, क्योंकि एक वेजिटेरियन डिश बना रहे हैं तो इसमें हमने सोयाबीन डाला है। सोयाबीन डालने का पर्पस यही है कि इस पूरे प्रोडक्ट में, इस Shirataki Rice में आपको प्रोटीन और फैट नहीं मिलता है, तो इसलिए हमने सोयाबीन डाल दिया है। और सोयाबीन एक बहुत ही अच्छा सोर्स है प्रोटीन का। 50-60 ग्राम के आसपास सोया चंक्स मैंने इसमें मिलाया है, जिससे मुझे 25-26 ग्राम के आसपास प्रोटीन मिल जाएगा। तो एक मील में 25-26 ग्राम प्रोटीन मेरे हिसाब से काफ़ी है। तो प्रोटीन भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है और फाइबर भी है। साथ ही साथ इसमें मैंने थोड़ा सा तेल मिलाया है, तो तेल से आपको हेल्दी फैट भी मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें थोड़ा सा खीरा भी ले लिया है, तो खीरा से भी आपको फाइबर मिल जाएगा। तो इसमें फाइबर, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, ये सारे चीज़ है और यही है DIAAFIT डाइट का कॉन्सेप्ट। तो अगर आपको पता नहीं है कि DIAAFIT डाइट क्या है, तो DIAAFIT डाइट एक कॉन्सेप्ट है, एक कैलकुलेशन है, एक प्रोसेस, एक सिस्टम है, जिसमें सबसे पहले आपको total daily energy expenditure calculate करना है। उसका 26% या उसके नीचे, 26% यानी कि 26% या उसके नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है। 1.5 से लेके 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है और जो रिमेनिंग कैलोरीज है वो आपको हेल्दी फैट से लेना है। DIAAFIT डाइट एकमात्र ऐसा डाइट है जो कि बैलेंस डाइट है, जिसको मैंने 6 साल के अपने एक्सपीरियंस से डेवलप किया है और हज़ारों लाखों लोगों ने अभी तक अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर चुके हैं सिर्फ और सिर्फ DIAAFIT डाइट को फॉलो करके। DIAAFIT डाइट को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका फैटी लीवर भी ठीक होगा, आपका अगर किडनी प्रॉब्लम्स है तो उसको भी ठीक करने में मदद करता है। साथ ही साथ हार्ट का प्रॉब्लम्स होता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ रहता है तो उसको भी ठीक करने में मदद करेगा। तो DIAAFIT डाइट ओवरऑल हर किसी के लिए, हर बीमारी के लिए है। इनफैक्ट जो लोग बीमार नहीं भी है, जिसको डायबिटीज़ नहीं भी है, जो बिल्कुल हेल्दी है, उनको भी DIAAFIT डाइट फॉलो करना चाहिए, क्योंकि जब आप DIAAFIT डाइट को फॉलो करते हैं, क्योंकि ये बैलेंस डाइट है, इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट एक बैलेंस्ड मात्रा में आपको दिया जाता है, आपको लेना पड़ता है। तो अगर हेल्दी इंसान भी DIAAFIT डाइट को फॉलो करेंगे तो उनको कभी बीमारी नहीं होगा, खास करके डायबिटीज़, फैटी लीवर, डिसलिपिडीमिया, इस तरह की बीमारी तो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आइए इसको टेस्ट करके बताते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि शिराटाकी राइस एकदम न्यूट्रल टेस्ट होता है, तो अगर आप वैसे खाएंगे तो आपको इसमें कोई टेस्ट नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, अगर आप इसमें मसाला वगैरह डाल देते हैं और सोयाबीन मिला दिया, पनीर मिला दिया, कुछ भी मिला सकते हैं। ये तो मैंने एक तरीका आपको दिखाया है। सब्जी भी मिला सकते हैं, पुलाव बना सकते हैं, हर तरीके का मसाला डाल सकते हैं और उसके बाद ये बहुत ही टेस्टी हो जाता है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप राइस नहीं खा रहे। इसका पुलाव भी बनता है, सब्जी वब्जी डाल के इसका पुलाव भी बना सकते हैं। कमेंट में ज़रूर बताना कि क्या आप पुलाव वाला डिश देखना चाहते हैं तो मैं वो भी बना के आप लोग को दिखा दूंगा। और ये एक बहुत ही बेहतरीन आइटम हो सकता है आपके लिए लंच के लिए। तो जो लोग भी वेजिटेरियन खाते हैं इसको आप ट्राई कर सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लगा ये डिश। फ़िलहाल तो मैं इसको एंजॉय करता हूँ, अपना लंच लेता हूँ। और अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है तो नीचे जो आपको नंबर दिख रहा है इस नंबर पे आप डायल करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हम कोचिंग प्रोग्राम भी देते हैं। तो अगर आपको खुद से डायबिटीज़ रिवर्स नहीं करना आ रहा है, नहीं कर पा रहे, तो आप हमारा कोचिंग प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो वेजिटेरियन हैं लेकिन उनको आइडिया ही नहीं है कि वो क्या खाए जिससे कि उनकी शुगर लेवल ना बढ़े। तो ये एक बहुत बेहतरीन डिश आपके लिए हो सकता है अगर आप वेजिटेरियन है और आपकी शुगर लेवल भी नहीं बढ़ेगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी कुछ ना कुछ अच्छा आपने सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।